Lotus Ayurveda India में आपका स्वागत है। मैं हूं UtpalChaudhary। आज हम बात करेंगे गर्मी के मौसम में पेट को ठंडा रखने के लिए पिएं पुदीने की छाछ। मैं रेसिपी भी बता रहा हूं, साथ में हम फायदे भी बता रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। गर्मी के मौसम में पेट से जुड़ी समस्याएं बढ़ जाती हैं और पेट में होने वाली गर्मी के कारण स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है। गर्मियों में पेट में जलन, दर्द, कब्ज और अपच जैसी समस्याओं से परेशान रहते हैं, जिससे राहत पाने के लिए तरह तरह के उपाय भी करते हैं। इतना ही नहीं, पेट में गर्मी बढ़ने के कारण कई गंभीर स्वास्थ्य समस्याएं भी हो सकती हैं। ऐसे में आप अपने पेट को शांत रखने के लिए पुदीने का सेवन कर सकते हैं। आप पुदीने की पत्तियों को सुखा करके रख सकते हैं। जब भी पेट में जलन या दर्द महसूस हो तो एक गिलास छाछ में इन पत्तियों को मिला करके पी सकते हैं। गर्मियों में पुदीना छाछ पीने के स्वास्थ्य के फायदे क्या हैं वो पहले जान लीजिएगा। पुदीना अपने पाचन गुणों के लिए जाना जाता है और छाछ भी खाना पचाने में मदद करता है। ऐसे में पुदीना और छाछ का एक साथ सेवन करने से गर्मी के मौसम में होने वाली पाचन से जुड़ी समस्याओं को कम करने में, अपच से राहत दिलाने और पेट से जुड़ी समस्याओं को कम करने में मदद मिलती है। पुदीना में एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन के गुण मौजूद होता है, जो स्किन को हेल्दी रखने, पिंपल्स और एक्ने की समस्या को कम करने और चेहरे की रंगत में सुधार करने में मदद करता है। गर्मी के मौसम में पुदीने की छाछ पीने से स्किन हेल्दी और चमकदार बनती है। पुदीना की पत्तियों की खुशबू नेचुरल माउथ फ्रेशनर के रूप में काम कर सकती है। गर्मी में पुदीना छाछ पीने से आपकी सांसों की तरोताजा करने में मदद मिलती है। पुदीना विटामिन सी और विटामिन ए जैसे पोषक तत्वों से भरपूर होता है, जो इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ावा देता है और इन्फेक्शन से बचाने में मदद करता है। गर्मी के मौसम में कमजोर इम्यूनिटी पावर की समस्या को दूर करने के लिए आप पुदीना छाछ जरूर पिएं। छाछ विटामिन बी, कैल्शियम और पोटेशियम से भरपूर होती है, जबकि पुदीने की पत्तियों में विटामिन ए, सी और ई, आयरन और मैग्नीशियम के गुण पाए जाते हैं, जो गर्मी के दौरान आपको स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। सूखे पुदीने की पत्तियों की छाछ की रेसिपी।
तो उसके लिए सामग्री चाहिए छाछ 1 गिलास, सूखा पुदीने की पत्तियों का पाउडर 1 चम्मच, काला नमक 1 चुटकी, भुना जीरा पाउडर 1 चुटकी, बर्फ के टुकड़े अगर आप ठंडा पीना चाहते हैं एकदम तो। पुदीना छाछ बनाने की रेसिपी। 1 गिलास में छाछ डालें। अब उसमें ड्राई पुदीना डालकर मिलाएं। आप चाहें तो खुद घर पर पुदीने की पत्तियों को सुखाकर इसका पाउडर तैयार कर सकते हैं। इसके बाद अपनी छाछ में स्वाद जोड़ने के लिए इसमें काला नमक और भुना हुआ जीरा पाउडर भी मिला दें। अगर आपको ठंडा छाछ पीने का मन हो तो आप इसमें बर्फ के टुकड़े भी मिलाकर पी सकते हैं। बस आपका ड्राई पुदीना छाछ तैयार है। इसे मजे के साथ एंजॉय आप कर सकती हैं या कर सकते हैं। पेट में होने वाली समस्याओं से राहत पाने के लिए आप ड्राई पुदीना छाछ पी सकते हैं। आप चाहें तो इसे रायता, दही, रोटी, डिटॉक्स वाटर और नींबू पानी में मिला के भी पी सकते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा हमें जरूर बताएं। धन्यवाद।